नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 26 अगस्त 2022 की हिमाचल प्रदेश की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हिमाचल बीजेपी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सौदान सिंह बने भाजपा के राज्य चुनाव प्रभारी, देवेंद्र सिंह सह प्रभारी। तो भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सौदान सिंह को हिमाचल प्रदेश में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया है। वहीं देवेंद्र सिंह राणा को सह प्रभारी बनाया गया है। अटल पेंशन योजना, हिमाचल में अटल पेंशन योजना 31 मार्च 2023 तक बढ़ाई, सम्मेलन में हुआ फैसला। तो श्रम एवं रोजगार मंत्री विक्रम सिंह ने गुरुवार को आंध्र प्रदेश के जो है तिरुपति में राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के श्रम मंत्रियों और श्रम सचिवों के दो दिवसीय राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन में भाग लिया। इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल माध्यम से संबोधित किया। हिमाचल वेदर, हिमाचल में भारी बारिश का अलर्ट, इस मानसून में अब तक दो सौ अट्ठावन लोगों की हुई मौत। तो गुरुवार शाम तक हिमाचल में 130 सड़कों पर वाहनों की आवाजाही ठप रही, सतहत्तर बिजली ट्रांसफार्मर और 21 पेयजल योजनाएं भी बंद रही, 20 दुकानें और 18 मकान गुरुवार को प्रदेश में क्षतिग्रस्त हुए हैं। एचपीएससी रिक्रूटमेंट दस्तावेजों के सत्यापन के आधार पर होगी इन छह पोस्ट कोड की भर्ती। तो प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग Hamirpur medical lab technician grade दो समेत छः अन्य विभिन्न पोस्ट कोड के तहत होने वाली भर्तियों के लिए कम आवेदन के चलते लिखित परीक्षा का आयोजन नहीं करेगा। इन पदों को भरने के लिए आयोग सीधे अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन करेगा। एप्पल ग्रोअर ग्रोअर प्रोटेस्ट, तो रामपुर रोहड़ू में अदानी के सीए स्टोर के बाहर गरजे बागवान, जमकर की नारेबाजी। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के रामपुर ठियोग और रोहड़ू में सैकड़ों बागवानों ने प्रदर्शन में भाग लिया। इसके माध्यम से बागवानों ने कंपनी प्रबंधन और प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बागवानों का कहना है कि महंगाई के दौर में बागवानों के साथ लूट हो रही है। पेंशनर्स जेसीसी, हिमाचल में पेंशनरों के लिए जेसीसी का गठन, इक्यानवे गैर सरकारी सदस्य बनाए। तो मुख्य सचिव आर डी धीमान की अध्यक्षता में बनी इस जेसीसी में इक्यानवे गैर सदस्य होंगे, जबकि सभी प्रशासनिक सचिव इसके जो है सरकारी सदस्य होंगे। गैर सरकारी सदस्यों में प्रदेश भर के विभिन्न क्षेत्रों के पेंशनरों को इस समिति में सदस्य बनाया गया है। चंबा बाइक पर एक लाख किलोमीटर की यात्रा करने वाले बवंडर बाबा मणिमहेश दर्शन के लिए पहुंचे चंबा।
तस्वीरें आप देख सकते हैं, बाइक पर एक लाख किलोमीटर की यात्रा करने वाले बवंडर बाबा गुरुवार को मणिमहेश के दर्शन करने के लिए पहुँचे। उन्होंने बताया कि वह 21 फरवरी को मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले से यात्रा पर निकले थे। आईटीआई काउंसलिंग हिमाचल में खाली रह गई पचास फ़ीसदी सीटें, अब बाहरी राज्यों के युवाओं को भी मौका। तो खाली सीटों को भरने के लिए तकनीकी शिक्षा निदेशालय ने दूसरे राउंड की काउंसलिंग के शेड्यूल में संशोधन किया है। खाली सीटों को भरने के लिए अब बाहरी राज्यों के युवाओं को भी आवेदन का मौका जो है दिया जाएगा। हिमाचल न्यूज़, बिलासपुर, चंबा, सुजानपुर आएँगे प्रधानमंत्री मोदी, भाजपा कोर ग्रुप में पीएम के दौरों पर चर्चा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विधानसभा चुनाव से पहले हिमाचल में बिलासपुर, चंबा और सुजानपुर का दौरा करेंगे। बिलासपुर में बिलासपुर में वह नए बने एम्स के भव्य परिसर को देखने आएँगे, जबकि चंबा में बिजली परियोजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास का कार्यक्रम प्रस्तावित है। हिमाचल भाजपा सुजानपुर मैदान में भी युवा मोर्चा की एक बड़ी रैली जो है करवाने जा रही है। विधानसभा चुनावों में देंगे जवाब, चार गुना मुआवजे पर फोर लेन संघर्ष समिति ने घेरी सरकार, जन आक्रोश रैली निकाली। तो चुनाव के नज़दीक आते ही फोर लेन संघर्ष समिति मुख्यमंत्री से मुखर हो गई है। वहीं विपक्ष से भी सीमित उनका मुद्दा न उठाने पर खफा है। फोर लेन संघर्ष समिति कुल्लू ने जो है मुख्यमंत्री के कुल्लू दौरे से मांगे पूरी होने पर बड़ी उम्मीदें रखी थी। रोहड़ू में नेपाली की जो है हत्या, चिड़गांव के जो है बटवाड़ी में बगीचे से शव बरामद, गले पर तेजधार हथियार से वार। तो पुलिस थाना चिड़गांव के अंतर्गत पटवाड़ी में अज्ञात व्यक्ति द्वारा नेपाली मूल के एक मजदूर की हत्या की गई है। पोस्टमार्टम के लिए शव आईजीएमसी भेज दिया है। हत्या का मामला दर्ज कर पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार नेपाली मूल का जो है मनोज 26 वर्षीय अपने परिवार सहित बटवाड़ी में प्रमोद तेईस बटवाड़ी में जो है प्रमोद कुमार के बगीचे में चौकीदार का कार्य करता था। मनोज तेईस अगस्त से घर से लापता था। चौबीस अगस्त को नेपाली मजदूर दीपक असामी द्वारा मनोज के शव को गाँव से दूर खेत में पड़ा हुआ देखा। चक्की खड्ड ने खोद दिए पुल के पिलर, गहराई से मंडराया खतरा, मशीनों से पानी डाइवर्ट करने में जुटी एनएचएआई। दरिया में गहराई से मंडराया खतरा, मशीनों से पानी डाइवर्ट करने में जुटी एनएचआई। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। तो चक्की पुल की स्थिति नाजुक बनी हुई है, जबकि एनएचआई इसके बचाव को लेकर जो है दिन रात जो है एक किए हुए है ताकि पुल को सुरक्षित रखा जा सके। रजिस्ट्रार जनरल सहित 11 जजों को नोटिस, न्यायाधीशों की वरिष्ठता से जुड़े मामले में 7 नवंबर तक मांगा जवाब। प्रदेश में जो है 130 सड़कें, सतहत्तर ट्रांसफार्मर बंद, मानसून के चलते अब तक दो ने गंवाई जान, 28 से फिर बारिश।
सितंबर में संशोधित होंगे वेतनमान नियम। तो नए वेतनमान आयोग को लागू करने के लिए तीन जनवरी 2022 को जारी पे रिवीजन नियम में संशोधन की अधिसूचना अब सितंबर महीने में जारी होगी। इस फ़ाइल पर लीगल ओपिनियन के कारण इस सप्ताह नोटिफिकेशन होने की उम्मीद नहीं है। राइडर पर फैसले को लेकर जारी हलचल के बीच मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बुधवार को ही वित्त विभाग के अधिकारियों से बात की है। इसमें फाइनेंस ने कहा है कि पे रिवीजन रूल नए सिरे से बन रहे हैं और इनमें संशोधन की वजह से वित्तीय प्रभाव भी बढ़ा है। लोक सेवा आयोग अध्यक्ष अध्यक्ष जो है, सदस्य आज लेंगे शपथ। तो पब्लिक सर्विस कमीशन में हुई नई नियुक्तियों को लेकर शपथ ग्रहण समारोह शुक्रवार सुबह नौ बजे राजभवन में होगा। उसके बाद मुख्यमंत्री के पहले से कार्यक्रम तय हैं। शुक्रवार को वह सिरमौर के दो विधानसभा क्षेत्रों, रेणुका और शिलाई विधानसभा क्षेत्रों के दौरे पर जाएँगे। भरमौर में बड़ी यात्रा में वाद्य यंत्रों की धुनों पर पारंपरिक वेशभूषा में झूमे लोग, तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। मैंने बेईमानी नहीं की, इसलिए कोई डर भी नहीं, सिसोदिया। तो ऊना से न्यूज़ है, मुझे समझौता करके आम आदमी पार्टी से नेताओं को तोड़कर भाजपा में जाने का प्रलोभन दिया गया, लेकिन मैं इनकी तरह जो है माफ़ी वीर नहीं हूँ। मैंने कोई बेईमानी नहीं की है और किसी तरह की माफ़ी मांगने या समझौता करने का सवाल ही नहीं उठता। धौला कुआँ में स्कूटी कार के बीच टक्कर, युवक की जो है मौत। पांवटा साहिब से न्यूज़ है कि नेशनल हाईवे पर धौला कुआँ में दोपहर बाद हुए एक हादसे में स्कूटी व कार की टक्कर में स्कूटी चालक युवक की मौत हो गई, जबकि हादसे में एक युवक घायल बताया जा रहा है। कांगड़ा पौंग झील में तैरते मिले बच्चे सहित दो शव, नहीं हुई पहचान। फतेहपुर में कारू नामक स्थान पर मिले शव, करंट लगने से महिला की हुई मौत। तो जिला कांगड़ा के फतेहपुर में पौंग झील में तैरते हुए दो शव जो है मिले हैं। इसमें एक शव दस दस से ग्यारह साल के बच्चे का है, जबकि दूसरा शव चालीस के आसपास के व्यक्ति का लग रहा है। तो दोस्तों, ये थी आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।